आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। पहले एक अपील, कोविड मरीजों की संख्या फिर से बढ़ रही है, इसलिए सभी श्रोताओं से अपील है कि कोई भी कोताही न बरतें, सभी सुरक्षा उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोग बेहिचक टीका लगवाएँ, सुरक्षित रहें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क पहनें, दो गज की दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और मुँह साफ रखें। अब मुख्य समाचार। अधिक से अधिक लोगों को कोविड संक्रमण से बचाव का टीका लगाने के लिए प्रदेश में आज से शुरू हो रहा है टीका उत्सव। कोविड संकट से निपटने के लिए राज्य सरकार ने 104 करोड़ रुपए आवंटित किए और कोविड पर नियंत्रण के लिए प्रदेश के 12 शहरों में लॉकडाउन की अवधि बढ़ाई गई। और अब समाचार विस्तार से। चार दिन का टीका उत्सव आज से देश भर में आयोजित होगा। इसका उद्देश्य ज्यादा से ज्यादा लोगों को कोविड से बचाव का टीका लगाना है। आज समाज सुधारक ज्योतिबा फूले की जयंती पर शुरू हो रहा टीका उत्सव भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जयंती 14 अप्रैल को संपन्न होगा। पिछले दिनों मुख्यमंत्री के साथ कोविड की स्थिति पर चर्चा करते हुए प्रधानमंत्री ने टीका उत्सव आयोजित करने का आह्वान किया था। युवाओं से आग्रह किया कि वे उत्सव के दौरान बड़ी तादाद में आगे आकर कोविड टीकाकरण के लिए पंजीकरण करवाने में वरिष्ठ नागरिकों और उन लोगों की मदद करें जो टीके के लिए योग्य घोषित किए गए हैं। पात्र लोग कोविन पोर्टल और आरोग्य सेतु ऐप की सहायता से भी टीकाकरण के लिए पंजीयन करा सकते हैं। राज्य सरकार ने कोविड संकट से निपटने के लिए 104 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। ये जानकारी प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने कल मीडिया को दी। मुख्यमंत्री के साथ मंत्रियों और जिला आपदा समूह के साथ हुई बैठक के बाद श्री सारंग ने पत्रकारों को बताया कि सरकार पूरी कटिबद्धता के साथ कोविड 19 संक्रमण के खिलाफ हर चुनौती का सामना करने के लिए तैयार है। उन्होंने बताया कि इस राशि से जिला कलेक्टर्स को कोविड 19 के संकट से निपटने के लिए दो करोड़ रुपए दिए जाएँगे। प्रदेश में सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों को मिलाकर बिस्तरों की संख्या पर्याप्त है। प्रत्येक जिले में कोविड सेंटर की शुरुआत जल्द से जल्द की जाएगी। उधर कल मुरैना में लॉकडाउन के पहले दिन सभी बाजार सुनसान दिखाई दिए। गली मोहल्लों और प्रमुख चौराहों पर पुलिस के जवान तैनात रहे। शहडोल जिले में कल शाम से आवश्यक सेवाओं को छोड़कर सभी बाजार कारोबार लगभग बंद हैं। रायसेन और सीहोर जिलों में नर्मदा नदी के तटों पर, घाटों पर, अन्य नदियों और तालाबों पर पूजा स्नान पर प्रतिबंध लगाया गया है। पन्ना में भी लोगों की आवाजाही बहुत कम रही। मंदसौर ज़िले में आवश्यक वस्तुओं, दूध, फल, सब्ज़ी, दवाइयाँ और अखबार की आपूर्ति जारी रहेगी। यहाँ बावन व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। खंडवा में सभी कर्मियों के सभी प्रकार के अवकाश निरस्त कर दिए गए हैं। सतना में कल बिरला अस्पताल द्वारा 20 बिस्तरों के कोविड केयर सेंटर को शुरू किया गया है। इसमें कोविड आईसीयू भी बनाया गया है। आयुष राज्य मंत्री रामकिशोर कावरे ने कल बालाघाट में अधिकारियों की बैठक लेकर कोविड मरीजों के उपचार की तैयारियों की समीक्षा की। सागर में बगैर अनुमति के किसी भी उद्योग को ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं करने को कहा गया है। धार में छप्पन सेंटरों पर लोगों को टीकाकरण कराया गया। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में शनिवार को एक ही दिन में करीब पाँच हज़ार कोरोना संक्रमित मिलने के बाद शासन ने सख्ती बढ़ा दी है। इंदौर, जबलपुर, उज्जैन सहित प्रदेश के बारह शहरों में लॉकडाउन की अवधि बढ़ा दी गई है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ जिलों के क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में यह फैसला लिया गया। अपर मुख्य सचिव गृह डॉक्टर राजेश राजोरा ने बताया कि कोरोना महामारी की रोकथाम के लिए बड़वानी, राजगढ़, विदिशा जिलों के शहरी और ग्रामीण इलाकों में 19 अप्रैल सुबह छह बजे तक लॉकडाउन रहेगा। इसी तरह इंदौर, रहू, महू, शाजापुर और उज्जैन ज़िले के सभी शहरों में भी 19 अप्रैल की सुबह छह बजे तक लॉकडाउन रहेगा। इधर जबलपुर शहर के साथ बालाघाट, नरसिंहपुर और सिवनी जिलों में 12 अप्रैल की रात से 22 अप्रैल की सुबह छह बजे तक लॉकडाउन लगाया गया है। डॉक्टर राजेश राजौरा ने बताया कि मुख्यमंत्री ने जिलों के क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के साथ चर्चा के दौरान एक दिन में पाँच हज़ार केस आने पर चिंता जताई। हालात पर नियंत्रण के लिए ही लॉकडाउन का फैसला किया गया है। वन विभाग द्वारा ग्रीन INDIA मिशन के ज़रिए ग्रामीण युवाओं को कौशल उन्नयन पर प्रशिक्षण दिया जाकर रोज़गार के अवसर उपलब्ध कराए जाएँगे। प्रदेश में इस तरह की चौदह प्रशिक्षण कार्यशालाएँ आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। इसमें तकरीबन 500 ग्रामीण युवाओं को विभिन्न क्षेत्रों में प्रशिक्षण दिलाया जाएगा। उल्लेखनीय है कि राष्ट्रीय स्तर पर भारत की आज़ादी के पिचहत्तर वर्ष को समारोह पूर्वक मनाने के लिए आज़ादी का अमृत महोत्सव 12 मार्च से शुरू हो चुका है। इसी कड़ी में वन विभाग द्वारा ग्रीन INDIA मिशन के अंतर्गत चयनित लैंडस्केप में ग्रामीण युवाओं के लिए प्रशिक्षण कार्यशालाएँ आयोजित की जा रही हैं।
जानी मानी हॉकी खिलाड़ी मधु यादव ने लोगों से अपील की है कि वे बड़ी संख्या में कोविड का टीका लगवाएँ और टीका लगवाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रेरित भी करें।
वैक्सीन से ना घबराएँ, वैक्सीन लगाइए और अपने सभी परिवार को ले जाके लगाएँ। वैक्सीन लगाने से आपकी क्षमता बढ़ेगी और कोरोना से आप दूर रहेंगे। सभी लोगों से यही मैं अनुरोध करना चाहती हूँ और विनती भी करना चाहती हूँ, सभी लोग जाके वैक्सीन लगाएँ।
प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि सभी जिलों में उपचार के लिए अस्पतालों में बिस्तर, ऑक्सीजन, दवाओं, इंजेक्शन आदि की पर्याप्त व्यवस्था है। मुख्यमंत्री श्री चौहान कल मंत्रालय में मंत्री परिषद के सदस्यों की आपात बैठक में बोल रहे थे। उन्होंने बताया कि हर ज़िले में कोविड केयर सेंटर बनाए जा रहे हैं। भविष्य की व्यवस्थाओं के लिए सभी जिलों में पर्याप्त संख्या में बिस्तर बढ़ाए जा रहे हैं। निजी अस्पतालों से भी अनुबंध किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि मंत्रीगण अपने अपने क्षेत्रों में कोरोना संक्रमण रोकने, उपचार आदि की व्यवस्थाओं के लिए युद्ध स्तर पर जुट जाएँ। बैठक में राज्य मंत्री परिषद के वरिष्ठ मंत्री उपस्थित थे। आईपीएल क्रिकेट में दिल्ली कैपिटल्स ने कल रात मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में हुए एक रोमांचक टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में चेन्नई सुपर किंग्स को सात विकेट से हरा दिया। एक सौ नवासी रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए दिल्ली कैपिटल्स ने आठ गेंद शेष रहते तीन विकेट खोकर लक्ष्य हासिल कर लिया। शिखर धवन ने पिचासी रन बनाए, जबकि पृथ्वी शॉ ने दिल्ली की टीम के लिए बहत्तर रन बनाए। पहले बल्लेबाजी करने उतरी चेन्नई सुपर किंग्स ने निर्धारित 20 ओवर में सात विकेट पर एक सौ अट्ठासी रन बनाए थे। चेन्नई के लिए सुरेश रैना ने चौवन रन बनाए, जबकि दिल्ली कैपिटल्स की ओर से क्रिस वॉक्स और अवेश खान ने दो दो विकेट लिए। आज सनराइजर्स हैदराबाद, चेन्नई का एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में कोलकाता नाइट राइडर्स से मुकाबला होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सतना ज़िले में मास्क नहीं लगाने वाले छह हज़ार सात सौ इक्यासी लोगों पर जुर्माना लगाया गया और सात लाख सैंतीस हज़ार रुपये वसूले गए। श्योपुर ज़िले में बाज़ार में लॉकडाउन का उल्लंघन करने के मामले में दो दुकानदारों पर एफआईआर दर्ज की गई। आयुष्मान योजना में गुना ज़िले को दूसरा स्थान मिला। गुना ज़िले पूरे मध्य प्रदेश में इंदौर के बाद दूसरे स्थान पर पहुँचा है। कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए झाबुआ के प्रभारी कलेक्टर के निर्देश पर नगरीय क्षेत्र में ट्रैक्टरों द्वारा सैनिटाइजर का छिड़काव किया जा रहा है। इसके साथ ही झाबुआ, राणापुर, मेघनगर, थांदला, पेटलावद में भी सैनिटाइजेशन का काम चल रहा है। कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने वालों के लिए गुना में अंबेडकर भवन में अस्थायी खुली जेल बनाई गई है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। अधिक से अधिक लोगों को कोविड संक्रमण से बचाव का टीका लगाने के लिए प्रदेश में आज से शुरू हो रहा है टीका उत्सव। कोविड संकट से निपटने के लिए राज्य सरकार ने 104 करोड़ रुपए आवंटित किए और कोविड पर नियंत्रण के लिए प्रदेश के 12 शहरों में लॉकडाउन की अवधि बढ़ाई गई। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।